मित्रों, पृथ्वी का अंत कैसे होगा? मैंने वेदों का अध्ययन किया, पुराणों का अध्ययन किया और शास्त्रों का अध्ययन करने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि किस तरीके से इस घोर कलयुग में पृथ्वी का अंत होगा। जी हाँ मित्रों, दस हज़ार आठ वर्ष जब कलयुग पूरा कर लेगा, जब मनुष्य मनुष्य के खून का प्यासा हो जाएगा, जब लोग अपनी ही बहनों के बलात्कार करने पर उतारू हो जाएंगे और सबसे ज़्यादा कलयुग में अगर विनाश का कारण कोई पशु बनेगा तो वो है गौ माता। इस गौ माता का अस्तित्व जैसे ही इस धरती से मिटेगा, इस धरती पर एक महाप्रलय आएगा और यह धरती जल में मग्न हो जाएगी और इसका पूरी तरीके से सर्वनाश हो जाएगा। जी हाँ मित्रों, गौ माता एक ऐसा पशु है जिसके अंदर छत्तीस हजार लाख करोड़ देवताओं का वास है। जब वो इस धरती से लुप्त हो जाएगी, उस दिन इस धरती को कोई नहीं बचा सकता है। इसमें घोर विपदा आएगी और सब कुछ तहस नहस हो जाएगा और धरती जलमग्न होकर पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी। इसलिए गौ माता की रक्षा करें, सेवा करें। केवल एक रोटी खिलाने मात्र से ही आपको वैकुंठ की प्राप्ति हो जाती है, क्योंकि इतने देवताओं का वास है गौ माता के अंदर। हमेशा सेवा करते रहें। धन्यवाद।